Welcome to my channel Ravi Physics Vidya and my offline coaching center Vidya Education at Surat, Gujarat for IIT JEE, NEET and Foundation. Path for the best. तो डियर स्टूडेंट्स, राइट नाउ हम लोग अभी presently work energy and theorem discuss करेंगे, ठीक है। ऑलरेडी मैं इसमें आपको कुछ सर्टेन क्लिप्स डिस्कस किया था, तो प्रेजेंटली हम लोग क्या डिस्कस करें, Work Energy Theorem, right, 11th physics series है ना। तो Work Energy Theorem में मैं पर्टिकुलरली वर्क के बारे में डिस्कस कर चुका हूं। आप इसमें अभी, आ, जिसमें मैं आपको रिकॉल कर रहे होगे आप लोग, मैं एक आपको कॉन्सेप्ट लेक्चर डिस्कस किया था जिसमें मैं बताया था कि जब भी वर्क डन कैलकुलेशन करना हो ना, तो आप क्या करोगे, आप पहले पाथ डिपेंडेंट और पाथ इंडिपेंडेंट का कॉन्सेप्ट विजुलाइज करोगे, राइट। और ये Work Energy Theorem में आपको अभी प्रेजेंटली हम लोग जो डिस्कशन करने वाले हैं, तो calculation of work done in terms of the speed, right. और ये आपका work done Work Energy Theorem का जो use होता है, खास करके work done by the air drag in free fall, maximum angle made by the string, made by the pendulum with vertical, maximum extension in the string, ठीक है। ये सब जो कैलकुलेशंस है इसमें Work Energy Theorem का use होगा। आ रही बात समझ में? तो इस, ये सब हम लोग डिस्कस करेंगे। और समटाइम्स क्या होता है कि जब कोई वर्क डन कैलकुलेशंस करना होता है ना, और वो अगर आपको फोर्स नहीं पता हो, तो अदर फोर्स का वर्क डन और स्पीड के टर्म्स में भी हम लोग वर्क डन कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। फिर दोबारा मैं एक बार रिकॉल कर रहा हूँ कि हमारा जो बेसिक कॉन्सेप्ट है मैं ऑलरेडी मैं डिस्कस किया था, और उसमें आपको जैसे ये आपका क्या बोलते हैं कि बताया था मैं पाथ डिपेंडेंट, पाथ इंडिपेंडेंट, उसमें जो वेक्टर एफ कांस्टेंट है या मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, थीटा कांस्टेंट है, वो सब जो हम लोग चेक करते हैं, राइट, तो वो अपना देखना होता है। तो देखते हैं इसमें हम अभी कुछ ये टॉपिक जो कैलकुलेशंस, तो इस ये Work Energy Theorem, राइट। तो Work Energy Theorem है क्या एक्चुअली? कोई भी सिस्टम पर जैसे कि आपका मल्टीपल फोर्सेस काम करता है और सिस्टम डिस्प्लेस करता है, तो उसमें work done by total forces, all forces, external as well as internal, is equal to change in kinetic energy, ठीक है। वर्क डन जो आपका internal plus work done external is equal to delta K, K final minus K initial, total force, ठीक है। तो ये यूजफुल है अगर मान लीजिए कि आपका मल्टीपल फोर्सेस काम कर रहे हैं और उसमें कोई एक फोर्स का मैग्नीट्यूड नहीं पता है, तो आप उसका वर्क डन भी निकाल सकते हैं अदर फोर्स और डेल्टा के के टर्म्स में, राइट। देखते हैं कोई प्रॉब्लम एक डिस्कशन मैं करता हूं, जैसे कि ये आप देखो, ये क्वेश्चंस है, एक ब्लॉक है, वो मास एम है और हाइट एच से उसको ड्रॉप किया जा रहा है, और वो जो स्ट्राइकिंग वेलोसिटी दिया अंडर रूट जी एच दिया हुआ है। ऐसे जनरल तो इट इज क्वाइट क्लियर, अगर एयर ड्रैग नहीं होता तो ये under root two G H होता, लेकिन अभी प्रेजेंटली कितना दिया है, रूट जी एच। तो इसमें find the work done by the air resistance, find the work done by air resistance पता करना है। तो इसमें अब देखिए एयर रेजिस्टेंस का तो वैल्यू नहीं दिया है, ग्रेविटी फोर्स जो इस पर आप देखो, इस पर ग्रेविटी फोर्स कितना लग रहा है, एम जी लग रहा है। तो टोटल फोर्सेस, अच्छा यहाँ पर इनिशियल स्पीड कितनी है, जीरो है, और यहाँ पर स्पीड कितना, अंडर रूट जी एच। तो यहाँ Work Energy Theorem हम लोग लगा सकते हैं। तो कौन कौन वर्क डन होगा, work done by gravity plus work done by air resistance is equal to delta K, K F minus K initial, right. तो डाउनवर्ड में कितना रहा है, ये जो अपना ब्लॉक है ये आपका वो एच हाइट ड्रॉप कर रहा है, तो वर्क डन बाय ग्रेविटी कितना होगा, एम जी एच होगा। तो ये work done by gravity M G H and work done by air resistance, air resistance का मैग्नीट्यूड नहीं पता है तो आप इसको छोड़ दो, is equal to K final minus K initial. तो वन बाई टू एम और स्पीड की वैल्यू कितनी है, under root G H square और माइनस इनिशियल स्पीड कितना है, जीरो। तो आपका M G H plus work done by air resistance is equal to, इसको सॉल्व करोगे तो आपका one by M G H by two, right. And अब work done by air resistance क्या हो जाएगा, M G H by two minus M G H. तो ये क्या हो जाएगा, M G H by two minus M G H, तो minus M G H by two. तो ये हो गया वर्क डन। तो देखिए आप यहाँ पर एयर रेजिस्टेंस का मैग्नीट्यूड नहीं पता था, लेकिन हम लोग ग्रेविटी का वर्क डन और डेल्टा के के टर्म में इसको हमने कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। देखते हैं एक और कोई अदर प्रॉब्लम, जैसा कि एक ये देखिए आप इसमें एक ये कुछ कर्विलिनियर ट्रैक दिया हुआ है और यहाँ से एक ब्लॉक एम है, मास एम, इसको मतलब ये क्या बोलते हैं, u is equal to zero, मतलब जेंटली रिलीज किया गया, और ये हाइट एच दिया हुआ है। और ये जो यहाँ पर जब ये हॉरिजॉन्टल ट्रैक आ रहा है वो रफ है, ठीक है। तो यहाँ से चलते चलते एच हाइट से ये जाकर के यहाँ पर स्टॉप कर जा रहा है। ये जो हॉरिजॉन्टल ट्रैक की लेंथ एक्स दी हुई है, ठीक है ना। तो उसमें क्या है कि आपको कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन निकालना है, ठीक है, कोफिशिएंट ऑफ द फ्रिक्शन निकालना है, ठीक है। और यहाँ से ये जो हाइट जो दिया हुआ है वो एच दिया हुआ है। तो यहाँ पर भी आप आ, कर सकते हैं। अब ये, ये इनिशियल स्पीड तो कितना दिया है, u is equal to zero दिया है, और फाइनल स्पीड भी कितना है, फाइनल स्पीड भी आपको जीरो दिया हुआ है, और इनिशियल स्पीड you zero दिया है। तो लगाते हैं इसमें Work Energy Theorem लगा देते हैं। तो देख लेना है कि ये ब्लॉक पर कौन कौन फोर्स काम कर रहा है। एक तो ग्रेविटी काम कर रहा है, एक नॉर्मल फोर्स काम कर रहा है। ऐसे तो normal force is always perpendicular होता है डिस्प्लेसमेंट का, तो वो तो वर्क करेगा नहीं। और आपका ये जब वो स्मूथ ट्रैक पर, सॉरी रफ ट्रैक पर आएगा तो वहां पर बोलो आपका क्या करेगा ग्रेविटेशनल फोर्स। तो आप लगा दो इसमें जैसे कि क्या बोलते हैं, आपको क्या निकालना है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, जब ये वाले ट्रैक पर, जब वो रफ ट्रैक पर पहुँच रहा है, ठीक है ना। तो देखिए इसमें क्या हो जाएगा, work done by gravity plus work done by normal force and work done by F K equal to K final minus K. तो ग्रेविटी का वर्क डन कितना होगा, वो टॉप से नीचे आया है तो M G H plus normal force तो जीरो वर्क करेगा because it is always perpendicular, और एफ के क्या क्या होगा, minus mu M G X. X क्या दिया हुआ है आपको देख लो, ये जो एक्स दिया हुआ है ये length of the rough track है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, तो माइनस एम जी एक्स। और शुरू में एनर्जी जो था आपका जेंटली रिलीज किया गया था तो you zero, और बाद में फाइनली रुक गया तो भी जीरो है, तो जीरो माइनस जीरो, तो निकालना तो M G H is equal to mu M G X, तो एम एम तो कैंसिल हुआ ना, जी भी कैंसिल हुआ, तो बचा क्या H is equal to mu X बचा, तो X is mu is equal to H by X. तो ये क्लियर हुआ आपका प्रॉब्लम। देखते हैं कोई और प्रॉब्लम इसमें, जैसा एक ये देखिए पेंडुलम का प्रॉब्लम है, ठीक है। इसमें एक पेंडुलम है, लेंथ उसका एल दिया हुआ है और यहाँ से you speed दिया गया है, तो जब वो थीटा एंगल बनाएगा उस समय उसकी स्पीड क्या होगी, ये वी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ये लेंथ ऑफ the string कितना दिया हुआ है, एल दिया हुआ है। तो एक्चुअली यहाँ पर देख लीजिए कि अगर इसका कौन कौन फोर्स काम कर रहा है। अगर यहाँ से देखें तो एक तो एम जी काम कर रहा है, एक टेंशन काम कर रहा है, ठीक है। तो इसमें भी हम लोग ये लगा सकते हैं, ये Work Energy Theorem इसमें लगाते हैं। तो W net is equal to, बताओ आप लोग, work done, total work done net is equal to क्या होता है, डेल्टा के। तो work done by M G plus work done by tension is equal to final speed क्या दिखाया गया था, वी, ये पता करना है, और इनिशियल स्पीड क्या दिया गया, यू। तो one by two M V square minus one by two M M U square. तो ये आप देख लो, इसमें जैसे यहाँ से ये पेंडुलम यहाँ तक गया हुआ है तो ये तो पूरा एल है, और ये जो आपका डिस्टेंस जो होगा ये एल कॉस थीटा हो जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है ना। तो कितना राइज हुआ, तो ऊपर राइज हुआ L minus L cos theta, तो एल कॉमन हो जाएगा under bracket one minus cos theta, मतलब यहाँ से देखना बॉल यहाँ पहुँचा है तो यहाँ से यहाँ कितना राइज हो रहा है, ठीक है। तो ये जो डिस्टेंस जो दिया हुआ है यहाँ टॉप पॉइंट से जो स्ट्रिंग का जो सस्पेंशन पॉइंट है और ये दूरी यहाँ तक, वो होगा एल कॉस थीटा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, और बॉल तो ऊपर जा रहा है तो ग्रेविटी का वर्क डन कैसा होगा, नेगेटिव, तो माइनस एम जी, और रेज हाइट कितना हुआ, L under bracket one minus cos theta, and plus work done by tension क्या होगा, जीरो, एंड फाइनल स्पीड क्या है, one by two M V square kinetic energy, और minus initial speed one by two M U square. तो हम लोग वन बाई टू ये अपना एम we square भी के वैल्यू निकालना है, तो इधर लाएँगे तो one by two M V square equal to one by two M U square, and क्या है इधर आपका ये वाला यहाँ पर प्लस हो जाएगा, मतलब इधर वन बाई टू है, एक्चुअली यहाँ पर माइनस होगा, बाई मिस्टेक ये हो गया है, ठीक है, तो नहीं ठीक है, one by two M V square is equal to, हाँ, ये उधर चला जाएगा तो one by two M U square minus M G L under bracket one minus cos theta, ठीक है, ठीक है, ये one by two M U square वहां चला जाएगा और ये एम एम तो सब कैंसिल हो जाएगा, तो V square equal to U square minus two G L under bracket one minus cos theta, तो V equal to under root U square minus two G L under bracket one minus cos theta, ठीक है। तो आई सपोज that आपका Work Energy Theorem का एप्लीकेशन कैन, यूजफुल हो रहा है, ठीक है ना। और मैं बार-बार ये बोलता हूँ कि आप जरूर पाथ इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वगैरह का कॉन्सेप्ट बार-बार रिवाइज करिए, उससे क्या क्लियरेंस होगा। फोर्स का नेचर देखिए कि वेक्टर एफ कांस्टेंट है या थीटा कांस्टेंट है या मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, या एक और मैंने स्पेशल केस बताया था कि sometimes force is always directed towards a particular point, तो उस केस में कैसे वर्क डन निकालते हैं, ठीक है। और जब सारा काम नहीं करेगा तो Work Energy Theorem use करते हैं। जैसे कि ये देखते हैं प्रॉब्लम, इसमें क्या दे रहा है कि ये एक स्प्रिंग है, उसकी स्प्रिंग कांस्टेंट के है और ये एम है, और इसको, अ, रिलीज किया गया है, ठीक है ना। तो इसमें मैक्सिमम एक्सटेंशन निकालना है। तो देखो इसमें एक चीज ध्यान देना है कि दो तरह का चीज होता है, एक होता है कि extension in the spring for the equilibrium, तो उस केस में नेट फोर्स जीरो होगा, तो उसको अगर हम लगाएंगे M G equal to K X, तो X equal to M G by K है। लेकिन एक्स मैक्स मतलब जब इक्विलिब्रियम में क्या होता है नेट फोर्स जीरो होता है, और एक्स मैक्स में वहां पर नेट फोर्स जीरो नहीं होता। जब ये बॉडी वहां से मतलब हम रिलीज करेंगे तो जब वो एक्स मैक्स काफी नीचे जाएगा और इस समय यहाँ नेट फोर्स नहीं जीरो, बॉडी मोमेंट्री रेस्ट में आएगा, भी जीरो आएगा और के एक्स ऊपर लगेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम इक्विलिब्रियम नहीं लगा सकते हैं, जब आपका एक्स मैक्सिमाइज करेगा तो वहां पर हमारा इक्विलिब्रियम नहीं लगेगा, क्योंकि वहां पर हमारा ये स्प्रिंग, अ, मतलब एक्सटेंडेड है, वो के एक्स फोर्स ऊपर लगाएगा। हाँ, यहाँ पर भी जीरो होना चाहिए। तो अब इसमें इक्विलिब्रियम तो लगेगा नहीं, तो फिर हमें Work Energy Theorem लगाना, लगा सकते हैं। तो बोलो आप Work Energy Theorem क्या होता है, work done net is equal to delta K. आप देखो इस पर रिकॉल करो कौन कौन फोर्स काम कर रहा है। एक तो एम जी है, स्प्रिंग फोर्स है, तो work done by M G plus work done by spring force is equal to K F minus K I. तो इनिशियली you zero था और जब ये मोमेंट्री रेस्ट में आए तो we zero. तो नीचे कितना मान लेते हैं कि एक्स का मैक्सिमम वैल्यू एक्स है, मतलब एक्सटेंशन इन the spring का मैक्सिमम वैल्यू एक्स है, तो वर्क डन बाय ग्रेविटी कितना हो जाएगा बोलो एम जी एक्स। और स्प्रिंग फोर्स कहाँ काम कर रहा है ऊपर, और डिस्प्लेसमेंट कहाँ हुआ नीचे, तो it work done is negative, तो it is minus half K X square equal to zero minus zero, तो M G X equal to half K X square, तो एक्स एक्स कैंसिल हुआ, तो X is equal to two M G by K. तो ध्यान देना है वर्क डन वगैरह का sign, work done by gravity कैसा वर्क कर रही है पॉजिटिव, और स्प्रिंग फोर्स कैसा वर्क कर रहा है नेगेटिव, ठीक है। तो we are getting X equal to two M G by K. और वही अगर एक्स फॉर इक्विलिब्रियम निकालना होता it is M G by K.
ठीक है। तो ये इस तरह से बातों को ध्यान देना है, ठीक है ना। मैंने ऑलरेडी बताया था इसमें कि ये इसका Work Energy Theorem का एक्स मैक्सिमम, थीटा मैक्सिमम, जैसे ये देखिए आपका कार्ट है, कार्ट एक्सलेट कर रहा है ए से, उसमें पेंडुलम लगा हुआ है। यहाँ भी दो क्वेश्चन बन सकता है इस पर। अगर हम इसको मैं कार्ट के फ्रेम से देखूँ तो इस पर सूडो फोर्स लगेगा, एक एंगल फ्रेम करेगा वर्टिकल के साथ, तो दो क्वेश्चन बनता है, what is the angle made by the pendulum with vertical in the equilibrium case and theta का मैक्सिमम वैल्यू। तो देखिए जब इक्विलिब्रियम केस पूछ रहा है, जैसे find out the maximum angle with the vertical, तो यहाँ एक चीज ध्यान देना है, जब अगर इक्विलिब्रियम केस पूछेगा तो ये वो नेट फोर्स जीरो करेंगे। तो आप इसमें देखिए इसका जो ये अगर देखा जाए तो बोलो आप इसको कहाँ से सॉल्व करोगे, आप इसी कार्ट के फ्रेम में आ जाओ, ठीक है। तो एक तो एम जी आपको दिखेगा ये जैसे, और उसमें ये टेंशन है ये इंक्लाइन तरीके से, तो ये मान लो थीटा, तो ये वर्टिकल से तो T cos theta T sine theta, और ये सूडो फोर्स लगेगा क्योंकि ये हमारा कार्ट एक्सलेट कर रहा है और ऑब्जर्वर नॉन इनर्शियल फ्रेम में। तो अगर थीटा फॉर इक्विलिब्रियम निकालना होगा तो नेट फोर्स को जीरो करोगे, T sine theta is equal to M A, because आप यहाँ से जब देख रहे हो तो आपको बोलो पेंडुलम कैसा दिख रहा है, रेस्ट में दिख रहा है, आपकी कार्ट की जो एक्सलेशन है आपको फील नहीं आएगी। तो T sine theta is equal to M A, T cos theta is equal to M G. तो डिवाइड करेंगे वन डिवाइडेड बाई टू, तो tan theta is equal to A by G, right. तो आपका theta is equal to tan inverse A by G. तो ये क्या हुआ, थीटा फॉर द इक्विलिब्रियम, ठीक है ना। और यही एक और आपका इसमें जैसे कि क्वेश्चन अगर पूछता है, ध्यान दीजिएगा, ये हम लोग जो अभी निकाल रहे हैं theta for the equilibrium, right. और एक जो इसमें आपका ये इस केस में जो ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना, तो थीटा का मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है ना, थीटा का मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, क्वेश्चन वही है आपका, ये कार्ट है, कार्ट एक्सलेट कर रहा है कितना से, ए से एक्सलेट कर रहा है, ठीक है। और ये पेंडुलम है, पेंडुलम का मास कितना है, एम है, ठीक है ना। और ये थोड़ा सा जब एक्सलेट करेगा तो ये इधर, तो ये चूँकि आपका लेंथ एल है तो ये साइडवेज डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, एल साइन थीटा, ठीक है ना। तो उसको हम लोग थीटा का मैक्सिमम वैल्यू निकालना चाह रहे हैं। तो हमें पता है कि जब वो थीटा मैक्सिमाइज होगा तो वहाँ पर नेट फोर्स जीरो नहीं होगा, वहाँ पर we zero होगा, ठीक है। तो Work Energy Theorem लगाते हैं तो क्या होगा, work done by gravity plus work done by tension plus work done by spring force is equal to zero minus zero. पहले भी वो जीरो था और बाद में जाके स्टॉप कर गया। और ये देखिए पेंडुलम का जो है, पहले पेंडुलम यहाँ था फिर यहाँ जा रहा है, तो ये तो एल है, तो ये एल कॉस थीटा हुआ, तो रेज कितना हुआ, L minus L cos theta, और साइडवेज डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, L sine theta, pseudo force के चलते, ठीक है ना।
ये इधर भागेगा, ये सीधा ऐसे था, इधर भागेगा, ठीक है। तो ग्रेविटी का वर्क डन कितना हुआ, रेज हुआ L minus L cos theta, minus M G under bracket L minus L cos theta, यहाँ से यहाँ तक का ये दूरी, ये मतलब ये जो आपका यहाँ से लेकर के यहाँ तक, तो ये दूरी, ठीक है ना, ये तो एल कॉस थीटा हुआ, और ये जो रेज हुआ है L under bracket one minus cos theta, ये आपको दिख रहा है, ठीक है ना, तो L minus L cos theta, ठीक है। तो ये हो गया minus M G L minus L cos theta. And work done by tension क्या होगा, टेंशन तो हमेशा डिस्प्लेसमेंट का परपेंडिकुलर है, तो जीरो होगा। और ये work done by pseudo force क्या होगा, M A L sine theta, ये साइडवाइज डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, एल साइन थीटा। तो फिर हम लोग उसका सॉल्विंग करते हैं, ये आपका, हम्म, ये work done by gravity plus M A, तो उधर ले जाएँगे हम लोग M A L sine theta, तो इसको इधर लाएँगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, मतलब ये माइनस साइन है ना, और इधर जीरो माइनस जीरो, तो एम एम तो कट गया, और G L one minus cos theta, L L भी कट जाएगा, तो ये आपका जी और one minus cos theta identities लगाएँगे, two sine square theta by two, और ए और साइन थीटा को क्या लिख सकते हैं, two sine theta by two cos theta by two, तो ये कट गया आपका। तो टाइन थीटा बाई टू इधर लाएँगे तो tan theta by two is equal to A by G, या theta by two is equal to tan inverse A by G, या theta is equal to two times tan inverse A by G. थोड़ा ये ब्लर हो गया है लेकिन आपको मैं बता दे रहा हूँ, theta is equal to tan inverse A by G, right. तो देखिए two times, two times tan inverse A by G, ठीक है ना, तो ये देखिए डबल हो गया उसमें, तो ये हो गया हमारा थीटा मैक्स का वैल्यू। तो ये सब क्या हो गए, Work Energy Theorem के एप्लीकेशन हो गए, राइट। तो ओके then.